अभिनेता देवानंद ने अभिने की दुनिया में आने के लिए छोड़ दी थी फौज की नौकर। बॉलिवुड के एवर ग्रीन अभिनेता की जब भी बात आती है तो निश्चित तौर पर सबसे पहले जहन में देवानंद साहब का नाम सामने आता है। एक ऐसा अभिनेता जिसने हिंदी सिनेमा में छै दशक तक अपने मुस्कुराते चहरे, लुक्स और अदाकारी के अलग अंदास से सबको आकर्शित किया था। देव साहब अभिनेता होने के साथ ही फिल्म लेखक, डाइरेक्टर और प्रोड्यूसर भी थे। वे नवकेतन फिल्म्स उननीस सौ उन्चास के को फाउंडर भी थे। वे बॉलिवुड इतिहास के सबसे महानतम और सबसे सफलतम अभिनेताओं में गिने जाते हैं। 26 सितंबर को देव आनंद साहब की 98 वी जयनती है। ऐसे में इस मौके पर जानते हैं उनके जीवन के बारे में कुछ अनसुनी बातें। देश के बंटवारे से पहले शकरगड में हुआ था जन्म। देव आनंद का जन्म 26 सितंबर 1923 को ब्रिटिश शासन वाले भारत के पंजाब प्रांत के शकरगड में हुआ था। बंटवारे से पहले शकरगड तहसील पंजाब के गुर्दासपुर में आती थी। अब शकरगड पाकिस्तान के नरोवल जिले में आता है। देव साहब का असली नाम धरम देव पिशोरी मल आनंद था और उनका बचपन से ही अभिनय की ओर जुकाव था। देव आनंद के पिता पिशोरी लाल आनंद पेशे से वकील थे। पैसे की तंगी के कारण छोर दी थी पढ़ाई। देव आनंद साहब ने लाहौर के मशूर गवर्नमेंट कॉलेज से अंग्रेजी साहित्य में अपनी सनातक की डिगरी पूरी की थी। वो इसके बाद आगे भी पढ़ना चाहते थे। लेकिन घर में पैसों की तंगी के कारण उन्होंने पढ़ाई छोर दी। इसके बाद कड़ी मेहंत और लगन की बदौलत उन्हें मिलिटरी सिंसर आफिस में नौकरी हासिल कर ली थी। लेकिन उन्होंने एक्टिंग के लिए अपनी नौकरी छोर दी थी। इसके बाद देवानंद ने फिल्मों की ओर रुख किया। तीन दोस्तों के साथ मुंबई में सस्ते होटल में रहे। देवानंद साहब वर्ष 19.43 में अपने अभिनय के सपनों को साकार करने के लिए मुंबई पहुँचे थे। उन्होंने मुंबई पहुचकर रेलवे स्टेशन के समीप ही एक सस्ते से होटल में कमरा किराये पर ले लिया जहां उनके साथ तीन अन्य लोग भी रहते थे जो उनकी तरह ही बॉलिवुड इंडस्ट्री में अपनी पहचान बनाने के लिए संधर्श कर रहे थे हम एक हैं से किया था फिल्मों में डेब्यू देव आनंद ने मुंबई आने के तीन साल बाद यानि वर्ष उननीस सो चियालीस में फिल्म हम एक हैं से बॉलिवुड सिनेमा में डेब्यू किया था पहली ही फिल्म से देवानंद को सिने दर्शकों ने पसंद करना शुरू कर दिया था इसके बाद उन्होंने हिंदी फिल्म इंड़स्ट्री को एक से बढ़कर एक कई बहतरीन फिल्में दी उन्होंने कई फिल्मों का निर्देशन और निर्मान भी किया था साल 2011 में 3 दिसंबर को लंदन में देवानंद साहब का निधन हो गया और इस दुनिया को हमेशा के लिए अलविदा कह गए आज भले ही वे हमारे बीच नहीं लेकिन हिंदी सिनेमा में उनका अतुल्निय योगदान हमेशा याद किया जाएगा